ईरान ने 13 अप्रैल को जब्त किए जहाज एमएससी एरीज पर सवार पांच भारतीयों को रिहा कर दिया है। ईरान में मौजूद भारतीय दूतावास ने गुरुवार को बताया कि सभी लोग भारत के लिए रवाना हो गए हैं। उन्होंने ईरान अधिकारियों को सहयोग के लिए धन्यवाद दिया। दरअसल इजराइल पर हमले से पहले ईरान ने भारत आ रहे एक जहाज को ओमान की खाड़ी में होर्मुज पास से जब्त किया था। इस पर 25 क्रू मेंबर्स मौजूद थे, जिनमें 17 भारतीय और दो पाकिस्तानी थे। यह शिप इजरायली अरबपति की एक कंपनी का था। बचे हुए 11 सदस्य अब भी ईरान की कैद में हैं। इससे पहले 18 अप्रैल को एक भारतीय महिला कैडेट एन टेसा जोसेफ को रिहा किया गया था।